आज मैं आपको बताऊंगा कि इंग्लिश गुलाब के एक पौधे से अनेक पौधे कैसे ग्रो करें। ये भी बताऊंगा क्या हम इनकी कटिंग को लगा सकते हैं या फिर इनके ऊपर एयर layering कर सकते हैं। हर एक सवाल का जवाब आज आपको इस वीडियो में मिलेगा, पूरा आखिर तक देखिए। आपने इंग्लिश गुलाब के जिस भी पौधे को लगा रखा है, वो चाहे हाइब्रिड टी रोज़ की वैरायटी हो, ग्रैंडिफ्लोरा की वैरायटी हो, फ्लोरीबंडा की वैरायटी हो, पोलियंथा की वैरायटी हो या फिर मिनिएचर रोज हो, बल्कि इंग्लिश गुलाब का आपके पास जो भी प्लांट हो, हर एक को आप कटिंग से लगा सकते हैं और उनके ऊपर एयर layering भी कर सकते हैं। कटिंग लगाने पर जड़ भी निकलेगी और पौधा सही से ग्रो भी होगा। एयर layering करने पर भी जड़ निकल आती है, लेकिन कटिंग और एयर layering से तैयार किए गए पौधे को आप तभी अपने पास सालों साल रख पाएंगे जब आपके शहर में सिर्फ ठंड का मौसम रहता हो। अगर आपके शहर में गर्मी और बरसात के मौसम की भी शुरुआत होती है, तब आपके शहर में कटिंग और एयर layering से ग्रो किया गया प्लांट ज़्यादा महीनों तक सरवाइव नहीं करेगा और वो मर जाएगा। सालों भर ठंड रहती है तभी आप कटिंग और एयर layering से इंग्लिश गुलाब के पौधे को ग्रो कीजिए। ठंड नहीं रहती है तब आपको कोशिश भी नहीं करना चाहिए। इसलिए अगर आपके पास इंग्लिश गुलाब का प्लांट है और आप उस एक पौधे से अनेक पौधे को ग्रो करना चाहते हैं, तब आप उसे ग्राफ्ट कीजिए। आप उसे देसी पौधे के ऊपर भी ग्राफ्ट कर सकते हैं और जंगली पौधों के ऊपर भी। सबसे बेहतर है कि आप जंगली पौधों के ऊपर ग्राफ्ट कीजिए। जंगली पौधा वो होता है जिसमें कांटा ज़्यादा होता है और सात पत्तों का सेट होता है। ग्राफ्ट करने के लिए विंटर सीजन सबसे बेहतर है। ग्राफ्ट करने की बहुत सारी टेक्निक है, आप जिसका इस्तेमाल करना चाहें करके आप ग्राफ्ट कर सकते हैं। जिस पौधे के ऊपर ग्राफ्ट करना है उसमें हल्का सा कट लगाना है इस तरीके से। उसके बाद जिस पौधे की ब्रांच को ग्राफ्ट करना है उसमें से ब्रांच को काट लेना है और इसके एक नोड को ले लेना है। लकड़ी के साथ इसे काट कर ले सकते हैं। इस टेक्निक को चिप बडिंग कहते हैं। इस टेक्निक से आप इसे ग्राफ्ट बरसात के मौसम में भी कर सकते हैं और विंटर सीजन में तो कर ही सकते हैं। इसे इसमें फंसा देना है।
और एयर टाइट बाँध देना है। 10-15 दिनों में ग्रोथ शुरू हो जाती है। ग्राफ्टिंग से ग्रो किया गया प्लांट विंटर सीजन में भी सर्वाइव करता है, समर सीजन में भी और रेनी सीजन में भी, यानी सालों साल रहता है। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए। इसी तरीके की वीडियो मैं लाता रहता हूँ। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी।